Hello guys welcome to my channel Eternity last class में हमने पढ़ा था सिग्निफिकेंट फिगर आज हम लोग देखते हैं कि कोई भी सर्टेन वैल्यू जो है उसको हम लोग राउंडिंग राउंडिंग ऑफ करके सर्टेन कैसे बनाते हैं। जैसे कि हमने अभी एग्जांपल लिया है, चार एग्जांपल है तो इसे हम लोग देखते हैं। ये तो आपको दिख रहा होगा कि कोई भी जब वैल्यू होता है उसे हम लोग मैक्सिमम यहाँ तक देखते हैं, फिर उसके बाद जितना भी वैल्यू होता है वो अनसर्टेन होता है, तो हम लोग इसको सर्टेन बनाते हैं। तो इसका रूल होता है, तो वो रूल आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा नोट्स के तौर पे। तब तक हम लोग इसे एग्जाम्पल से समझते हैं। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि हमारे पास जो एग्जाम्पल है three point three point five seven four two nine. तो जब भी हम लोग अनसर्टेन वैल्यू को सर्टेन बनाते हैं तब हम लोग चेक करते हैं, जैसे कि यहाँ पे हम लोग को ये जो है थर्ड अंक पॉइंट के बाद इसे हम लोग को यहाँ तक लेना है, उसके बाद सर्टेन बनाना है। तो जैसे कि इसका सॉल्यूशन क्या हो जाएगा थ्री पॉइंट फाइव सेवन और उसके बाद फिर हम लोग क्या लिखेंगे, तो जब भी जैसे ये आपका एन एन डिजिट हो गया, एंथ डिजिट, तो जब भी हम लोग को सर्टेन बनाना रहता है तो फिर हम लोग एंथ डिजिट के बाद N plus one digit check करते हैं। अगर ये एन प्लस वन डिजिट को चेक करते हैं कि वो फाइव से ज़्यादा है कि फाइव से कम है, तो यहाँ पे हम लोग देखते हैं कि एन प्लस वन जो डिजिट है, प्लस वन डिजिट जो है ये पाँच से छोटा है, तो फिर हम लोग क्या करते हैं, जो एन डिजिट होता है उसको वैसे ही छोड़ देते हैं। तो एन डिजिट आपका फोर है, तो फोर को हम लोग वैसे ही छोड़ देंगे, तो ये आपका सॉल्यूशन हो गया। फिर सेकेंड क्वेश्चन है, सेकेंड क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, three point five seven four five nine. फिर हम लोग चेक करते हैं कि सॉल्यूशन इसका क्या होगा, तो फाइव सेवन और फिर फोर है, तो ये एंथ डिजिट हो गया। तो फिर हम लोग चेक करते हैं क्या एंथ प्लस वन डिजिट क्या है, तो एंथ प्लस वन डिजिट जो है वो चेक करते हैं कि पाँच से ज़्यादा है कि कम है। अगर वो पाँच से ज़्यादा रहता है तो फिर हम लोग इसको एक बढ़ा करके लिख देते हैं, चार था तो पाँच हो जाता, लेकिन अगर पाँच से कम रहता है तो फिर वापस हम लोग उसे वैसे ही छोड़ देते हैं जैसे लास्ट क्वेश्चन में किया। पर यहाँ पे देखते हैं हम लोग कि पाँच है, तो पाँच है तो फिर क्या करते हैं, अगर एन प्लस वन डिजिट पाँच है तो फिर से हम लोग वापस आते हैं एंथ डिजिट पे, इसे फिर से चेक करते हैं कि ऑड है कि इवन है। अगर ये ऑड रहता है तो उसे हम लोग एक से प्लस कर देते हैं, अगर इवन रहता है तो वैसे ही छोड़ देते हैं। तो फिर से हम लोग यहाँ पे ये इवन है और ये फाइव है एन प्लस वन डिजिट, तो हम लोग इसे वैसे ही छोड़ देंगे, तो इसका सॉल्यूशन हो जाएगा फोर। फिर इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है three point five seven seven five four, तो फिर इसका सॉल्यूशन देखते हैं थ्री पॉइंट फाइव सेवन। फिर यहाँ पे देखते हैं ये हम लोग का एन डिजिट है, तो एन प्लस वन डिजिट जो भी है ये फाइव, तो चेक करना है कि एन प्लस वन डिजिट जो है फाइव से कम है कि ज़्यादा है, तो यहाँ पे फाइव है। फिर हम लोग क्या चेक करते हैं कि एन एन डिजिट क्या है, ऑड है कि इवन है, तो एन डिजिट जो हम लोग का है वो आपका है ऑड। तो ऑड जब भी रहता है, जब एन प्लस वन डिजिट आपका फाइव हो और ये वाला डिजिट जब आपका एन डिजिट ऑड हो, तब हम लोग एक डिजिट को बढ़ा देते हैं, एक से इंक्रीज कर देते हैं, तो यहाँ पे आपका आंसर हो जाएगा three point five seven eight. फिर लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, three point five seven four है, तो थ्री पॉइंट फाइव सेवन तो आपका आएगा ही। फिर चेक करेंगे एन डिजिट आपका फोर है और फिर एन प्लस डिजिट फाइव से कम है कि ज़्यादा है। तो यहाँ पे देखते हैं कि फाइव से ये ज़्यादा है। तो जब फाइव से ज़्यादा रहता है एन प्लस वन डिजिट तो फिर हम लोग क्या करते हैं, एन को एक से बढ़ा देते हैं। तो five point three point five seven four के जगह पे यहाँ हो जाएगा आपका फाइव। तो इस प्रकार हमने समझा कि कैसे हम लोग कोई भी वैल्यू जो अनसर्टेन होता है उसको राउंडिंग ऑफ करके सर्टेन कैसे करते हैं। गाइस इसके बाद हमारा नेक्स्ट टॉपिक है डायमेंशन ऑफ फिजिकल क्वांटिटीज़। तो फिजिकल क्वांटिटीज़ में हमने पढ़ा था fundamental quantities and derived quantities. तो फंडामेंटल क्वांटिटीज़ में हमने पढ़ा था seven type of fundamental quantities होते हैं और फिर डिराइव्ड क्वांटिटीज़ जो होते हैं वो फंडामेंटल क्वांटिटीज़ से डिराइव होते हैं। और आपको बताया था कि जो फंडामेंटल डिराइव्ड क्वांटिटीज़ होते हैं वो फंडामेंटल क्वांटिटीज़ को ही डिराइव करके बनाए जाते हैं और डिराइव्ड क्वांटिटीज़ फंडामेंटल क्वांटिटीज़ के टर्म में लिखे जाते हैं। तो फिर इसमें जो नेक्स्ट इसमें जो टॉपिक आता है कि जैसे डायमेंशन, तो डायमेंशन होता क्या है? तो डायमेंशन मतलब कि ये होता है ना कि मतलब जैसे कि dimension is the power of the base quantities to express the derived quantities in term of base quantities. मतलब कि डायमेंशन जो भी होता है ना, जैसे कि हम लोग कोई भी फंडामेंटल क्वांटिटीज़ को एक्सप्रेस करते हैं, जैसे कि हम लोग कोई भी फंडामेंटल क्वांटिटीज़ आपका हो गया मीटर लेंथ, ये आपका लेंथ हो गया, तो लेंथ को हम लोग क्या में मापते हैं, मीटर में। तो मीटर आपका क्या हो गया, डायमेंशन। बेस क्वांटिटी का जो यूनिट होता है उसे हम लोग डायमेंशन बोलते हैं। तो जब डायमेंशन होता है तो जैसे कि लेंथ, लेंथ को हम लोग जब मीटर माप में मापते हैं तो इसका पावर होता है वन, इसका पावर वन होता है। तो वैसे ही जैसे कि डायमेंशन होता है उसका लेंथ का जो मीटर होता है उसका पावर वन होता है। तो ये जो पावर है ना, यही आपका डायमेंशन है। जब हम लोग इसको बेस क्वांटिटीज़ में डिराइव करते हैं तो हम लोग पावर को इस्तेमाल करते हैं। जैसे कि अगर हम लोग एक और क्वांटिटी जैसे कि एरिया लेते हैं, इधर से भी लेंथ है, इधर से भी लेंथ है, तो यहाँ पे क्या हुआ कि मीटर हुआ और इधर भी मीटर हुआ। तो यहाँ पे जब भी हम लोग एरिया नापेंगे, एरिया रहेगा तो हम लोग इसे लिखते हैं मीटर स्क्वायर में। ये क्या हो गया, पावर, इसका पावर दो हो गया। तो ये जो पावर है जो हम लोग एक्सप्रेस करते हैं किसी भी क्वांटिटीज़ को, तो यही आपका डायमेंशन है। तो जैसे कि यहाँ पे डेफिनेशन में साफ साफ लिखा हुआ है, dimension is the power of the base quantities. जो बेस क्वांटिटीज़ उसका पावर है to express derived quantities in term of base quantities. मतलब कि जैसे कि इसको हम लोग डिराइव कर रहे हैं तो यहाँ पे मीटर क्या है, तो मीटर इंटू मीटर, तो लेंथ और लेंथ बेस क्वांटिटीज़ का रूप में हम लोग डिराइव्ड क्वांटिटीज़ को डिराइव कर रहे हैं, मतलब कि उसको लिख रहे हैं in term of base quantities. तो फिर आइए हम लोग इसमें देखते हैं।
जैसे ये आपका क्वांटिटीज़ हो गया, क्वांटिटीज़, Unit और ये आपका एग्जाम्पल ले लेते हैं हम लोग। तो पहले लेते हैं लेंथ। तो लेंथ का यूनिट क्या होता है? मीटर। मीटर इसमें क्या इस्तेमाल हुआ है, इसमें मीटर का कितना पावर है, एक है, तो इसका डायमेंशन आपका हो गया एल। फिर और जब भी हम लोग कोई भी डायमेंशन को लिखते हैं तो उसे हम लोग ऐसे वाले ब्रैकेट में लिखते हैं, स्क्वायर ब्रैकेट में। फिर सेकेंड आपका हो गया लेंथ के बाद आपका एरिया लेते हैं। एरिया एक डिराइव्ड क्वांटिटीज़ है, तो इसमें क्या होता है, हम लोग मीटर इंटू, जैसे कि लेंथ इंटू लेंथ करते हैं तो मीटर स्क्वायर होता है इसका, यानी कि मीटर इंटू मीटर है। तो फिर इसका क्या हो गया लेंथ, इसमें लेंथ कितना बार इस्तेमाल हुआ है, एल इंटू जैसे ही बी होता है तो इसमें लेंथ क्या हो गया, ये भी तो बेस भी तो लेंथ ही है, तो एल इंटू एन एल है, तो कितना बार ही हुआ, दो बार, तो इसका पावर कितना हो गया दो, तो यही आपका डायमेंशन हो गया। फिर उसके बाद वॉल्यूम लेते हैं, तो वॉल्यूम क्या हो गया, मीटर क्यूब। वॉल्यूम का जो यूनिट होता है वो मीटर क्यूब होता है। तो फिर मीटर क्यूब में लेंथ कितना बार आ रहा है, एक बार लंबाई से आ रहा है, एक बार ऊंचाई से आ रहा है, एक बार चौड़ाई से आ रहा है। तो इसमें हम लोग कितना देखते हैं, तीन बार आ रहा है लेंथ, तो इसका डायमेंशन हो गया थ्री, एल का पावर थ्री। तो इस प्रकार हमने जाना कि डायमेंशन क्या होता है। गाइज यहाँ पे एक दो चीज़ नोट कर लेंगे। पहला आपका हो जाएगा all the dimension is always written as curly braces. जब भी लिखेंगे तो कर्ली ब्रेसेस के अंदर डायमेंशन को लिखेंगे। फिर सेकंड आपका नोट हो जाएगा, नोट सेकंड क्या हो जाएगा, in the physics, sorry second note आपका हो जाएगा, सेकंड नोट आपका हो जाएगा in the mechanics all the physical quantities can be written as M L T. तो कोई भी फिजिकल क्वांटिटीज़ जो होता है मैकेनिक्स में यानी फिजिक्स में, उसको हम लोग एम एल टी ये जो है डायमेंशन इसके फॉर्म में हम लोग लिख सकते हैं। फिर इसके बाद एक हमारा पास क्वेश्चन है कि एक्सेलरेशन का डायमेंशन क्या होता है, तो आइए हम लोग उसे जानते हैं।
तो एक्सेलरेशन का फॉर्मूला जो होता है वो होता है मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। तो जो मीटर पर सेकेंड स्क्वायर होता है इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं मीटर का पावर माइनस टू, क्योंकि कोई भी संख्या जैसे वन बाई टू का पावर फोर है तो इसको हम लोग लिख सकते हैं टू का पावर माइनस फोर। तो सेम इस प्रकार ही ये हो गया। तो यहाँ पे हम लोग देखते हैं कि लेंथ कितना इस्तेमाल हुआ है, तो इसका पावर वन है, तो एल जो हो जाएगा वन हो जाएगा। और सेकेंड, सेकेंड यानी टाइम, तो टाइम कितना हुआ है यहाँ पे, तो इसका पावर दो है तो माइनस टू। तो ये आपका एक्सेलरेशन का डायमेंशन हो गया। तो जो वन है उसे तो हम लोग हटा भी सकते हैं, तो ये आपका एक्सेलरेशन का डायमेंशन है। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा dimensional formula and dimensional equation. तो डायमेंशनल फार्मूला क्या होता है? तो डायमेंशनल फार्मूला कोई जैसे कि जो एक्सप्रेशन है, कोई भी एक्सप्रेशन जिसे हमें पता चलता है कि कोई भी बेस क्वांटिटीज़ जो है उससे हम लोग जो फिजिकल क्वांटिटीज़ का डायमेंशन को ऑब्टेन कर रहे हैं वो आपका जो एक्सप्रेशन है वो आपको डायमेंशनल फार्मूला कहलाता है। जैसे कि कोई भी बेस क्वांटिटीज़ का यूज़ कर रहे हैं हम लोग, ये जैसे कि फिजिकल क्वांटिटीज़ है वॉल्यूम और इसका जो यूनिट है मीटर क्यूब, इसको हम लोग ऑब्टेन करने के लिए यानी जानने के लिए जो भी बेस क्वांटिटीज़ का डायमेंशन को यूज़ कर रहे हैं उसे हम लोग डायमेंशनल फार्मूला कहते हैं। तो जैसे यहाँ पे मीटर क्या, सॉरी, ये जो एम है, एम फॉर मास, मास यहाँ पे कितना इस्तेमाल हो रहा है, जैसे मीटर क्यूब है तो मीटर क्यूब क्या है, लेंथ है, तीन बार लेंथ इस्तेमाल हो रहा है, इसमें तो मास नहीं आ रहा है तो मास का जीरो हो गया। लेंथ, लेंथ तीन बार इस्तेमाल हो रहा है तो लेंथ को हम लोग का पावर थ्री दिए। और यहाँ पे वॉल्यूम में आपका टाइम नहीं आ रहा तो टाइम यानी टी फोर टाइम, यानी हम लोग इसका भी पावर जीरो दिए। फिर स्पीड देखते हैं मीटर पर सेकेंड, तो यहाँ पे फिर मास तो नहीं आ रहा तो उसका पावर जीरो दिए। फिर जो मास सॉरी मीटर जो है, मीटर लेंथ, लेंथ का पावर वन दिए और सेकेंड, सेकेंड देख रहे हैं यहाँ पे पावर माइनस वन है तो टाइम का पावर माइनस वन दिए हम लोग। फिर एक्सेलरेशन तो आप लोग जानते ही है। तो इस प्रकार हमने देखा कि डायमेंशनल फार्मूला होता क्या है। फिर नेक्स्ट है डायमेंशनल इक्वेशन। तो डायमेंशनल इक्वेशन भी सेम है आपका, कोई भी फिजिकल क्वांटिटीज़ जो भी होता है उसका हम लोग जो भी फार्मूला लिखते हैं, फिर फार्मूला लिखते हैं डायमेंशन में, ये जो आपका फार्मूला हो गया इसी को हम लोग डायमेंशनल इक्वेशन कहते हैं। हेलो गाइस, नेक्स्ट हमारा टॉपिक है एप्लीकेशन ऑफ डायमेंशनल इक्वेशन, तो इसका एप्लीकेशन क्या है, क्या क्या है इसका यूजेस है। तो conversion of one system of unit into other system, मतलब कोई एक सिस्टम, कोई एक सिस्टम ऑफ यूनिट है, जैसे कोई भी यूनिट किसी एक सिस्टम में, तो उसका कन्वर्ट करके हम लोग किसी दूसरे सिस्टम यूनिट में जो कन्वर्ट कर सकते हैं इसका उपयोग करके, मतलब डायमेंशनल इक्वेशन का उपयोग करके। फिर सेकेंड है checking the accuracy of various formula, मतलब अलग-अलग टाइप का जो फार्मूला है उसका एक्यूरेसी कितना वो सटीक है उसको हम लोग जांचते हैं आपका डायमेंशनल फार्मूला, अ, इक्वेशन के द्वारा। फिर थर्ड है डेरिवेशन ऑफ फार्मूला, तो डायमेंशनल इक्वेशन के द्वारा हम लोग बहुत सारा फार्मूला डिराइव करते हैं। फिर एक नोट कर लीजिएगा गाइस, एक note, only those physical quantities, quantities can be added or subtracted which have same dimension. Only those physical quantities can be added or subtracted which have same dimension. जब मतलब कि कोई भी जो दो क्वांटिटी है वो ऐड या सब्सट्रैक्ट तभी होगा जब उसका डायमेंशन जो है या डायमेंशनल फार्मूला इक्वेशन वो सेम होगा। अगर उसका डायमेंशनल फार्मूला अगर सेम नहीं होगा तो फिर कोई भी फिजिकल क्वांटिटीज़ को हम लोग ऐड या सब्सट्रैक्ट नहीं कर सकते हैं। गाइस तो हमारे पास एक क्वेश्चन है, convert one newton into one dyne. तो देखते हैं इसका सॉल्यूशन। तो वन न्यूटन ये क्या है आपका एम के एस यूनिट, और डाइन क्या है आपका, डाइन आपका है C G S unit, centimetre gram second, और ये, ये आपका हो गया मीटर किलोग्राम एंड सेकेंड। तो आइए इसे चेक करते हैं। तो वन न्यूटन लेते हैं यहाँ पे और वन डाइन लेते हैं, तो इसका क्या हो जाएगा, जैसे हम लोग न्यूटन क्या है, फोर्स का ऐसा यूनिट है, तो फोर्स इक्वल टू क्या होता है, मास इनटू एक्सेलरेशन। तो इसका डायमेंशन क्या हो गया, मास आपका हो गया यानी कि एम आपका हो गया वन, फिर एक्सेलरेशन का क्या होता है, मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, तो मीटर लेंथ हो गया आपका एक और टाइम हो गया आपका माइनस टू। तो फिर इसका फॉर्मूला, इसको हम लोग क्या लेंगे, मीटर वन लेना है लेंथ, तो मीटर हो गया यहाँ पे आपका वन मीटर हो गया। फिर आपका लेंथ कितना हो गया, टाइम, टाइम आपका हो गया वन सेकेंड, वन मीटर, और मास कितना है तो मास ले लेंगे एक के जी। इसका डायमेंशन यही हो गया। फिर वन डाइन को करते हैं तो इसका क्या होता है, सी जी एस, यानी कि सेंटीमीटर, तो वन सेंटीमीटर हो गया, ग्राम वन ग्राम हो गया, सेकेंड वन सेकेंड हो गया। तो अब देखते हैं कि यहाँ पे वन मीटर ले लेते हैं, वन के जी ले लेते हैं। अब यहाँ पे चेक करते हैं कि एक सेंटी, एक मीटर में कितना सेंटीमीटर होता है, तो आपका सौ सेंटीमीटर होता है बाई वन सेंटीमीटर। फिर वन के जी जो है, तो सॉरी वन ग्राम, तो के जी में, के जी को अगर ग्राम में कन्वर्ट करेंगे तो हज़ार ग्राम हो जाएगा। और सेकेंड तो आपका सेकेंड है, ऊपर में भी सेकेंड ही है। फिर इसका सॉल्यूशन देखते हैं तो, तो ये आपका हो गया दस का पावर, दस का पावर तीन इंटू दस का पावर दो इंटू वन, ये आपका ऐसे हो गया। ये क्या है, वन न्यू, वन न्यूटन। अगर इसको हम लोग उधर ले जाते हैं तो ये आपका क्या हो गया, डाइन। तो यानी वन न्यूटन में आपका हो जाएगा दस का पावर तीन इंटू दस का पावर दो इंटू वन, यानी कि दस का पावर तीन ग्राम, दस का पावर दो सेंटीमीटर और वन सेकेंड डाइन में कन्वर्ट करेंगे तो हो जाएगा आपका। नेक्स्ट हमारा टॉपिक है guys, checking, checking of dimensional consistency of equation. इसका मतलब कि क-, कोई भी डायमेंशनल का, डायमेंशन जो है उसको हम लोग चेक करना है कि उसका कंसिस्टेंसी क्या है। जैसे इसमें एक टर्म आता है होमोजीनिटी ऑफ डायमेंशन, तो ये होता क्या है, तो मैंने आपको पहले ही बता चुका है जब भी हम लोग कोई भी डायमेंशन, सॉरी कोई भी फिजिकल क्वांटिटीज़ जो होता है उसे ऐड या सब्सट्रैक्ट करना चाहते हैं तो उसका जो फिजिकल डायमेंशन होता है, मतलब कि डायमेंशनल फॉर्मूला, वो एकदम बराबर होना चाहिए, मतलब सेम होना चाहिए। अगर वो सेम नहीं होगा तो उसे फिर हम लोग ऐड या सब्सट्रैक्ट नहीं कर पाएंगे। तो यही जो आपका जो ये प्रिंसिपल है जो ये कहता है, तो वही प्रिंसिपल जो है उसे हम लोग होमोजीनिटी ऑफ डायमेंशन कहते हैं। तो आइए इसे डिफाइन करते हैं। If we want to add और subtract the physical quantities quantities then it must have same dimension, otherwise it is not possible. So if you want to add or subtract the physical quantities then it must have same dimension, otherwise it is not possible. And uh, the principle, एक लॉ है principle which says it, मतलब ये जो प्रिंसिपल जो है वो इसे जो कहता है, it says it says it known as homogeneity of dimension. That means जो प्रिंसिपल ऐसा कहता है, जो प्रिंसिपल ऐसा कहता है कि हम लोग कोई भी डायमेंशन, कोई भी जो फिजिकल क्वांटिटी है उसको ऐड या सब्सट्रैक्ट तभी कर पाएंगे जब उसका डायमेंशन फार्मूला सेम होगा। अगर ऐसा है तो जो प्रिंसिपल है उसे हम लोग होमोजेनिटी ऑफ डायमेंशन कहते हैं। गाइस, तो इस प्रकार हमारा जो चैप्टर टू है क्लास इलेवन का वो ख़त्म होता है। फिर आप लोग नेक्स्ट का चैप्टर, आगे का चैप्टर पढ़ने के लिए आप लोग ऐसे ही वीडियो को देखते रहें और वीडियो को देखने के लिए thank you and thank you so much.